इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बीएसएफ का ड्रेस कटिंग कैसे करेंगे। सबसे पहले आप नाप देख लीजिए, 45 इंची लंबाई है, 32 इंची कमर है, हाई है 30 इंची, जांग है 25 इंची, मोहरी है 17 इंची। इस कपड़े को दो फोल्ड में फोल्ड कर लीजिए। उसके बाद में आपको कटिंग बताते हैं। और हमारे चैनल पर नए देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इस टाइप से आप पहले मरका मार लीजिए। उस साइड में यहाँ से आधा इंची डाउन करके मरका मारिएगा और ऊपर में एक इंची ऊपर कर लीजिएगा इंची टेप को। उसके बाद में लंबाई मरका मारिएगा, जितना लंबाई है आपका 45 है, हमने 45 पे मरका मार लिया। लंबा ज़्यादा है इसका, इसके वजह से हमारा कैमरा दूर में रखा हुआ है। यहाँ से हाई का 30 इंची हाई है तो तिहाई भाग पे मार्का मारेंगे, दस तिहाई तीस, और यहाँ से सवा इंची डाउन कर लेंगे, यानी सवा ग्यारह इंची पे हो जाएगा ये मार्का। ठीक है, इसको ऊपर से नाप नहीं लेंगे, हाई का एक इंची बढ़ा के नाप नहीं लेंगे। ठीक है, यहाँ से मोहरी के लिए लंबाई के लिए सीधा मार्का मार लेंगे। ठीक है, उसके बाद में ढाई इंची मोड़ने के लिए मार्का मारेंगे यहाँ से। ठीक है, उसके बाद में इसको भी सीधा कर लेंगे, यहाँ से कटिंग करेंगे हम। ठीक है, ये हमारा मोहरी का मार्का लग गया और इसका बीच सेंटर का एक मार्का लगा लीजिए। ये बल्कि ये हमारा मार्का गलत लग गया है, इसको एक इंच ऊपर करके ही मार्का मारना चाहिए। एक इंच ऊपर करके मार्का मारेंगे हाफ पे, पैंतालीस का आधा साढ़े बाईस पे। ठीक है, यहाँ से घुटना पीस लगाया जाएगा, अगर अमेरिकन ड्रेस बनेगा तो यहाँ से घुटना पीस लगेगा। ठीक है, इस तरह से स्केल रख के साइड में मार्का मारिए। यहाँ से पौने पौने दो इंची पे मार्का मार लीजिए। इसको शेप देना है, यहाँ से देख लीजिए किस तरह से शेप देना है, ध्यान से देखिएगा वीडियो को और पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, जब समझ में आएगा आपको। और यहाँ पे कमर लिख लीजिए, जितना भी आपका कमर है, इसका बत्तीस इंची कमर है, हमने लिख लिया। और यहाँ से चौथाई भाग पे बत्तीस का आठ इंची आएगा और यहाँ से ढाई इंची हम लेंगे, इसका लूजिंग थोड़ा कम रहेगा। ठीक है, इसी में दबाव हो जाएगा। और जितना इधर में है इतना ही इधर में मरका मारिएगा। ग्यारह इंची हो रहा था, यहाँ से डेढ़ इंची एक्स्ट्रा लीजिएगा। ठीक है, और यहाँ पे मोहरी जितना भी है सत्रह है, साढ़े अठारह इंची, साढ़े आठ इंची पे हम मरका मार ले रहे हैं। और इसको ऊपर से इस तरह से मरका मार लीजिए सीधा। और ये डेढ़ इंची वाला को इस हिसाब से मरका नहीं मारा जाएगा, सीधा में ये शेप दे करके मरका मारा जाएगा इस टाइप से। ये शेप दे करके मिला लीजिए और ऐसे थोड़ा तिरछा पे मरका मार लीजिए और इसको गोल कर लीजिएगा। यहाँ से जेब के लिए डेढ़ इंची और यहाँ से सवा छः इंची पे मरका मार लिए जेब लगाने के लिए, ठीक है। डेढ़ इंची पौने दो इंची पे आप ऊपर से मरका मार सकते हैं। अब इसको कटिंग कर लेते हैं इस हिसाब से। कैंची में थोड़ा मेरा धार कम हो रहा है, इसलिए थोड़ा सा मिस्टेक कर रहा है बीच में। धार लगवाने के लिए सोच रहा हूँ, अभी धार नहीं लगवाए हैं हमने। अब आपको कैंची ख़रीदना हो तो इसके लिए भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप कैंची भी ख़रीद सकते हैं हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। बेस्ट क्वालिटी का आपको कैंची मिल जाएगा। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और कोई भी आपको कमेंट करने का सोच रहे हो कि ये ऐसे नहीं वैसे होना चाहिए, चाहे कोई आपके दिल में बात हो तो आप कमेंट करके ज़रूर हमें बताएं। इस तरह से हम कटिंग कर लीजिए, कर लिए। कटिंग करने के बाद में सामना हमारा कटिंग हो गया। अब यहाँ से ढाई इंची का ऊपर में हम ये चैन के लिए कुटका मारेंगे, ठीक है। ये गोलाई जहाँ से देते हैं वहाँ से आधा इंच ऊपर में वहाँ से हम कुटका मारेंगे। और ये जेब का हम कुटका मार ले रहे हैं। उसके बाद में इसको मोड़ करके हम प्लेट जो डालेंगे उसके लिए हम मरका मारेंगे। और अधिक जानकारी के लिए आपको इस प्लेट को कैसे लगाया जाता है उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। उसके लिए अलग वीडियो बनाए हुए हैं, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं, ठीक है। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा और आई बटन में भी आपको दे देंगे वो वीडियो, ठीक है। इस तरह से आप बैक को कटिंग कीजिएगा। इस तरह से पहले रख लीजिए इसको ऐसे, नीचे से आधा इंची बड़ा रखिएगा बैक का कपड़ा, ठीक है। अब इसको मरका किस तरह से मारिएगा, ऐसे थोड़ा तिरछा में मरका मारिएगा और यहाँ पे भी थोड़ा तिरछा में, ठीक है। नीचे साइड में डाउन होना चाहिए। यहाँ से सवा इंची पे मरका मारिए या और यहाँ से जांघ का नाप लीजिए कितना हो रहा है। जांघ आपका 25 इंची हो जाना चाहिए। दबाव ले करके, दबाव छोड़ करके नाप लीजिएगा। उसके बाद में इस तरह से आप मार्का मार लीजिएगा। हमारा 25 इंची हो गया है। कैमरा थोड़ा दूर है इसलिए हम नहीं दिखा पा रहे हैं आपको सही तरीके से। और यहाँ से सवा इंची मार्का मार लीजिए और इस यहाँ से सवा इंची लग गया। उसके बाद में यहाँ से इस तरह से शेप दे दीजिए हल्का सा। और इस जगह से जो मार्का है उस मार्का के सामने से मार्का मार लीजिए। यहाँ से सवा इंची एक मार्का मार दीजिए जो कि पीछे का टेकिंग लगेगा। और यहाँ के नीचे ही में मार्का मार लीजिए और इस तरह से शेप दे दीजिए और इसको गोलाई कर दीजिए। इस तरह से गोलाई ले लीजिए और यहाँ से आधा इंची ऊपर से कटिंग कीजिए और इधर से थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऐसे धीरे धीरे ज़्यादा जाएगा। यहाँ से ढाई इंची के करीब में हो जाएगा। ये थोड़ा सा फालतू कट गया है, फिर से हम कटिंग कर लेते हैं इसको। पहले इसको काट लेते हैं, ठीक है। इस टाइप से हम कटिंग कर लीजिए और फिर से इसको थोड़ा सा कटिंग कर लेते हैं। थोड़ा सा ज़्यादा कटिंग हो गया है। खैर इसको कमर जोड़ने टाइम में भी आप काट सकते हैं जो एक्स्ट्रा कपड़ा है। और यहाँ से आप आधा इंची नीचे में आगे साइड में एक्स्ट्रा रहना चाहिए, देख लीजिए यहाँ पे। और इधर में पीछे साइड में बराबर होना चाहिए। और इसके बाद में इसको कटिंग कर लीजिए। ये हमने कटिंग कर लिया है। उसके बाद में ये इस साइड का हम कटिंग कर ले रहे हैं। ये हमारा इस तरफ का कटिंग हो गया। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और शर्ट का वीडियो देखने के लिए एंड स्क्रीन से आपको वीडियो आएगा भी, आप देख लीजिएगा उधर से। और इसके लिए कुटका मार लीजिए, आधा इंची छोड़ करके इस हिसाब से आप कुटका मार लीजिए आधे पे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।